Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ, ये मेरे पास है DermDoc का फेशियल किट, जिसका रिव्यू मैं आप लोगों के साथ करने वाली हूँ। Review plus demo plus unboxing, कहाँ से मैंने मंगाया है, क्या इसके फ़ायदे हैं, कितने का ये आपको मिलेगा, क्या क्या यानी कि इसको यूज़ कैसे करना है, सब एकदम डिटेल में मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो प्लीज़ बने रहिएगा मेरी इस वीडियो के साथ। तो चलो वीडियो देखना शुरू करते हैं। तो बात करते हैं मैंने इसको परचेज़ कहाँ से किया है। ये सिर्फ आपको purplle.com पर ही मिलेगा। तो मैंने इसको purplle.com से परचेज़ किया है। इस तरीके की बॉक्स में रिसीव होता है, कार्डबोर्ड बॉक्स। इसे अच्छे से अनबॉक्सिंग में इसकी कर लेती हूँ, यानी कि इसको ओपन कर लेते हैं हम लोग इस तरीके से अच्छे से। बहुत ही अच्छे से इनकी पैकेजिंग जो है ना बहुत ही अच्छे से है, यानी कि इस तरीके से पहले कार्डबोर्ड बॉक्स में और फिर एक बबल रैप में है, इस तरीके से रैप होके आता है। ये सिर्फ ये purplle.com पर ही मिलेगा, ना तो आपको मार्केट में मिलेगा और ना ही किसी अदर वेबसाइट पर मिलेगा। ये सिर्फ आपको purplle.com पर ही मिलेगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगी, आप वहाँ से इसको परचेज़ कर सकते हो अगर आपको अच्छा लगे तो। मैं भी आगे आपको बताऊँगी इसको डिटेल में। तो इसके साथ मुझे इस तरीके से एक हैंड सैनिटाइज़र भी मिला है जो कि है 50 ml का। तो ये फ्री मिला है मुझे इस बॉक्स के, यानी कि एक फेशियल किट के साथ। तो इस तरीके की वाइट बॉक्स में आती है जो कि डार्क स्पॉट्स के लिए है। इसकी काफ़ी सारी रेंज है जो फेयरनेस के लिए भी, डार्क स्पॉट्स के लिए भी, और काफ़ी है। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी इसका, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। पर्पल पे वहाँ पे काफ़ी सारी रेंज आपको मिल जाएंगी, अपनी स्किन के अकॉर्डिंग आप इसको मंगा सकते हो। तो ये है पैराबेन फ्री, सल्फेट फ्री और not animal tested, यानी प्रूफ है। ऐसा कुछ भी इसके अंदर ऐड नहीं किया हुआ है। तो आप इसको हर स्किन वाले इसको बहुत ही ईजीली अपने फेस पे यानी कि अप्लाई कर सकते हैं। Acne pore skin, combination skin, oily, dry, हर स्किन वाले से यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा फेशियल है। इसके पीछे यहाँ सब कुछ मेंशन किया है, इसको यूज़ करने के बाद आपको क्या क्या फ़ायदे मिलने वाले हैं, और नीचे स्टेप बाय स्टेप 5 स्टेप लिखे हुए हैं। अगर आपको नहीं पता है तो यहाँ पर सब कुछ मेंशन किया हुआ है कि आपको इसको किस तरीके से यूज़ करना है। लेकिन मैं आपको वीडियो में आपकी हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन बता दूंगी, आपको इसको कैसे यूज़ करना है स्टेप बाय स्टेप मैं हर तरीके से आपको बताऊंगी और क्या क्या फ़ायदे हुए हैं हर चीज़ को यूज़ करके सब बताने वाली हूँ। तो इसको छोड़ दो, इसको मेरी वीडियो देखने के बाद आपको फेशियल करना आ ही जाएगा। अगर आप बिगिनर्स हो, आपको फेशियल करना नहीं आता है तो। नीचे इसकी जो सेल्फ लाइफ है वो लिखी हुई है, मैन्युफैक्चरिंग डेट है इसकी सितंबर 2019, 3 इयर्स के लिए जो इसकी सेल्फ लाइन है वो 3 इयर्स की है, काफ़ी लंबे टाइम तक ये चल जाएगा। और जो इसके प्राइस है 155 रुपीज़, और ये मुझे 116 रुपीज़ का मिला था। स्कीम चलती रहती है पर्पल पर, तो काफ़ी अच्छे डिस्काउंट में आपको मिल जाएगा। तो ये है इसकी जो बातें हैं ये कुछ ख़ास। और अब इसको ओपन करके देखते हैं तो ये कुछ इस तरीके का हमें ये 5 पाउच इसके अंदर रिसीव हुए हैं। इस पाउच के ऊपर सिर्फ इसकी जो डायरेक्शन है यानी कि 1 to 5 यानी कि ये सब लिखा हुआ है, ये क्लींजर, टोनर ये सब लिखा हुआ। पीछे की तरफ इसके पाउच के ऊपर कुछ भी मेंशन किया हुआ नहीं है, सब कुछ इस बॉक्स के ऊपर मेंशन किया हुआ है। तो सबसे पहले हम अपने बालों को अच्छे से टाई कर लेंगे, छोटे छोटे बाल डिस्टर्ब करेंगे फेशियल करने में, तो अच्छे से पहले बैंड लगा लेना है और उसके बाद हम अपना फर्स्ट स्टेप स्टार्ट करेंगे। ये हमारा फर्स्ट स्टेप जो कि है क्लींजिंग। तो इस तरीके का पाउच है ये, जो कि इस तरीके का दिखता है। इसके अंदर क्लींजिंग के लिए बहुत ही अच्छा जेल है एक, मैं आपको दिखा देती हूँ अपने हैंड्स पे लेकर। इस तरीके से जेल की फॉर्म में हमें रिसीव होता है और ये हाफ लिया है मैंने। वैसे ना इसके ऊपर लिखा हुआ था फॉर यूज़ वन, यानी कि आप इसको वन टाइम यूज़ कर सकते हो, बस एक बार ही यूज़ करना है। बट लेकिन मैंने इसको ना पैक करके रख लिया है। मैंने इस बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्ट आता है इसके साथ, यानी कि 2 बार यूज़ आप इसको ईजीली कर सकते हो। आपके घर में अगर आपका भाई बहन, आपके हस्बैंड, कोई भी मम्मी पापा, आप उनके ऊपर भी ट्राई कर सकते हो। पहले खुद कर लीजिए और फिर उनके ऊपर भी ट्राई कर सकते हो। बहुत ही अच्छा फेशियल है। तो इस तरीके से जब जेल था जो हमने इसको लिया था पाउच से, जो मसाज करते करते ना ये कुछ इस तरीके की फॉर्म में आ जाता है, जैसे कि थोड़ा क्रीमी सा, बहुत ही अच्छे से, यानी कि बहुत ही अच्छा क्लींजर है। टच वुड, मैं कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है ये, मैं कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं कर रही हूँ, ये मैंने खुद ने परचेज़ किया है और मैं इसका जब रिज़ल्ट आपको बता रही हूँ। मैं इसको सच में कितनी बार ट्राई करने वाली हूँ मुझे खुद को भी नहीं पता। मैं फ़र्स्ट टाइम इसको ट्राई किया है और रिज़ल्ट आप देख सकते हो। इतना अच्छा क्लींजर है ना, मेरे फेस को बहुत ही अच्छे से क्लीन कर दिया है इसने। अब प्लेन वाटर से अपना फेस को वॉश कर लेना है अच्छे से। जो भी इस बॉक्स के ऊपर मेंशन किया है ना, मैं उसके ही अकॉर्डिंग अपना फेशियल कर रही हूँ, मैं कोई अलग से कुछ भी ऐसा नहीं कर रही हूँ। तो ये सब क्लींजर यूज़ करने के बाद प्लेन वाटर से अपना फेस वॉश कर लेना है। और इसकी मसाज 3 से 5 मिनट्स तक करनी है क्लींजर की।
आपको
तो अब सेकंड बारी आती है हमारे स्क्रबर की। तो ये है स्क्रबर जो कि इस तरीके से बहुत ही यानी कि अच्छा है। सच्ची में इसके जो पार्टिकल है ना वो बहुत ही अच्छे हैं, मैं भी आपको दिखा देती हूँ। तो इस तरीके से पहले ये थोड़ा सा क्रीमी फॉर्म में मिलता है हमें। इसके जो पार्टिकल है ना, जो स्क्रबिंग के लिए जो पार्टिकल जो हमारी हेल्प करते हैं डेड स्किन को रिमूव करने के लिए, वो थोड़े मोटे मोटे हैं, ज़्यादा पतले पतले नहीं है जो कि नॉर्मल स्क्रबर में होते हैं। थोड़े मोटे मोटे हैं बट इतना हार्ड फील नहीं कराते हैं। अगर आप जेंटली हाथों से मसाज करोगे ना तो आपकी जो डेड स्किन है बहुत ही अच्छे से रिमूव कर देंगे ये। और उससे ना आपको ऐसा फील भी होगा कि हाँ हमारे फेस पे कुछ काम हो रहा है, कुछ वर्क हो रहा है, कि हाँ कुछ अच्छे से हम कर रहे हैं। नहीं तो ज़्यादा हल्के हल्के से जो पार्टिकल होते हैं उनसे कुछ होता वाता तो है नहीं और मेहनत ही हो जाती है बस। तो आपको इस स्क्रब को 3 से 5 मिनट्स तक करना है। अगर आपकी थोड़ी सेंसिटिव स्किन है तो आप इसको 3 से 4 मिनट्स तक या 2 से 3 मिनट्स तक कर सकते हो। ये आपको पाउच मिलता है।
6 ग्राम
तो मैंने स्क्रब करने के बाद इस तरीके से अपने फेस को वॉश कर लिया और आप ना देख सकते हो मेरे जो फेस की खुशी है ना वो आप देख सकते हो। मैं इसको फर्स्ट टाइम कर रही हूँ आप लोगों के साथ ही, मैंने अब तक इसको ऐसा यूज़ नहीं किया था, मैं फर्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ और मुझे इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा लग रहा है। स्क्रब मैंने बहुत सारे फेशियल किए बट ऐसा नहीं। अब बारी आती है हमारे थर्ड स्टेप की जो कि है टोनर। तो टोनर भी हमें इस तरीके से पाउच में रिसीव होता है और ये भी
तो ये भी 6 ग्राम की यानी कि क्वांटिटीज़ के अंदर हमें रिसीव होती है। 6 ग्राम का पाउच है।
और आपको ये 2 से 3 मिनट्स तक इस टोनर की मसाज करनी होगी अपने फेस पर। मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरीके से फॉर्म में हमें रिसीव होता है। तो इस तरीके मैं सोची थी थोड़ा लिक्विड ही होगा, मैं थोड़ा डर रही थी, बट इतना लिक्विड ही नहीं था जितना ये दिख रहा है ना, इतना नहीं था, थोड़ा सा जेली फॉर्म में था। अच्छा है, यानी कि काफ़ी अच्छा सा, बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्ट आया। मैंने अब भी इसको हाफ लिया है, हाफ रख दिया है नेक्स्ट टाइम के लिए। तो उसके बाद इस तरीके से अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेना इक्वली, जो कि पूरे फेस पे लग जाए। और अपना नेक एरिया बिल्कुल भी नहीं भूलना है जब भी आप अपने फेस पे कुछ भी कर रहे हो। तो इसकी स्मेल बहुत ही अच्छी थी, सच में बहुत अच्छी स्मेल है। करते करते ना एक अलग ही मज़ा आ रहा था इसको करने में। ऐसा नहीं है कि बोरियत कुछ फील हो रही थी, कुछ ऐसा लग रहा था कि हम कुछ मेहनत वाला काम कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। उसके बाद टोनर लगाने के बाद ना आपको इस तरीके से एक हैंकी की या टिश्यू की हेल्प से इस तरीके जो एक्स्ट्रा जो टोनर है उसको रिमूव कर देना है। आपको फेस वॉश नहीं करना है, सिर्फ आपको एक रुमाल की या किसी भी हेल्प से अच्छे से इसको एक्स्ट्रा को रिमूव कर देना है। उसके बाद बारी आती है हमारे फोर्थ स्टेप की, जो कि है क्रीम। तो इस तरीके से पाउच में हमें क्रीम रिसीव होती है और ये क्रीम भी जो
6 ग्राम है इसकी क्वांटिटी भी।
और ये क्रीम भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। आपको ये 12 से 15 मिनट्स तक इसको यानी कि अपने फेस पे मसाज करनी है और इस तरीके से, जो कि आपकी स्किन को अपोजिट साइड में यानी कि स्किन की, जो कि ये काफ़ी अच्छे से आपकी स्किन को टाइट बनाने में आपकी हेल्प करेगी। तो इस तरीके से मैं अपने फेस पे अच्छे से इस क्रीम से मसाज करूँगी। और मैंने बहुत ज़्यादा ले ली थी, मुझे ऐसा फील हो रहा था, और फिर भी हाफ़ यानी कि पाउच में बची हुई है। ऐसा नहीं है कि मैंने सारी ले ली है, हाफ़ ली है और फिर भी मुझे ऐसा महसूस हो रहा था मैंने बहुत ज़्यादा क्रीम ले ली है। बट कोई नहीं, मसाज कर लेंगे। इसको थोड़ा लगाने के बाद ना मुझे थोड़ा ईचिंग सी फील हो रही थी, थोड़ी जलन जलन सी हुई थी 2 से यानी कि थोड़े मिनट के लिए, 2-3 सेकंड के लिए थोड़ी सी बहुत जलन सी हुई थी। फिर अपने आप ही सब कुछ ठीक हो गया था। ऐसा नहीं था कि ज़्यादा लंबे टाइम तक यानी कि ऐसा कुछ रहा था, और रेडनेस भी नहीं हुई इसको। अगर आपको ऐसा करते हुए फील हो तो प्लीज़ don't mind, यानी कि आप इसको छोड़ देना, यानी ज़्यादा ध्यान मत देना। ऐसा हो जाता है कभी कभी किसी की स्किन पे, तो मुझे थोड़ा सा फील हुआ था। तो मैं इसको अच्छे से अपने फेस के अपोजिट साइड इस तरीके से मसाज करूँगी फेस को टाइट करने के लिए। उसके बाद यही हैंकी की हेल्प से मैं अपने जो फेस को ना डैप डैप करके बहुत ही अच्छे से, यानी कि बिल्कुल ऐसे पूछना नहीं है जैसे हम अपने फेस को बिल्कुल यानी कि पूछ देते हैं, ऐसा नहीं करना है। बहुत ही यानी कि हल्के हल्के हाथों से इसको डैप डैप करके रिमूव कर देना है। फेस को वॉश नहीं करना है, क्रीम को सिर्फ रिमूव करना है इस तरीके से। तो बहुत ही अच्छा फील हो रहा था सच में। अब बारी आती है हमारे फोर्थ स्टेप की, फिफ्थ स्टेप की सॉरी। तो ये है हमारा पील ऑफ मास्क। तो ये भी इस तरीके की पाउच में हमें रिसीव हुआ है और इसकी क्वांटिटी 12 ग्राम, यानी कि ये 12 ग्राम का हमको यानी कि पाउच रिसीव होता है। जो इसके अंदर प्रोडक्ट है वो 12 ग्राम का है।
तो ये हमारी स्किन को टाइटनिंग बनाने में और जो वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स हैं उनको रिमूव करने में हमारी हेल्प करेगा। तो इस तरीके से मैंने पहले थोड़ी सी अमाउंट में इसको लिया है और ये ना थोड़ी सी इसकी जो फॉर्म है वो मुझे ना ऐसी लग रही थी जैसे कि वो होता है ना, क्या बोलते हैं उसको, कोल जैसा, यानी कि इसकी जो फॉर्म थी थोड़ी फेविकोल जैसी लग रही थी, काफ़ी अच्छा था, स्टिकी स्टिकी सा थोड़ा सा। तो इस तरीके से अपनी फिंगर की हेल्प से पूरे फेस पे इसको अप्लाई कर लिया है और इसको ना 20 मिनट्स के लिए इसको छोड़ देना है ड्राई होने के लिए, जब तक ये ड्राई नहीं हो जाता। इसके ऊपर लिखा हुआ था कि आपको 20 मिनट्स के लिए इसको छोड़ देना है इस तरीके से अच्छे से। और जब ये थोड़ा ड्राई सा हो जाए, आप देख सकते हो थोड़ी शाइन भी आ गई है और बिल्कुल ड्राई हो चुका है। उसके बाद इसको धीरे धीरे फेस के जो हेयर्स हैं उनके अपोजिट साइड इसको इस तरीके से पुल करना है, जो कि आपके जो हेयर्स हैं, एक्स्ट्रा जो हेयर्स हैं फेस के, फेशियल हेयर्स, वो थोड़े थोड़े से यानी कि रिमूव हो जाएं। तो जब भी आप अपना कोई भी फेशियल यानी कि कोई इस तरीके से पैक रिमूव कर रहे हो ना, तो आपको ना ऐसे ही नहीं कि झटके से इसको रिमूव कर देना है, हल्के हल्के हाथों से और एक नीचे से फिंगर की अपने हैंड्स, दूसरे हैंड्स की हेल्प से इसको अपनी स्किन को सपोर्ट देते हुए जब ऊपर की तरफ पुल करना है, वरना आपको पेन भी होगा और आपकी स्किन ना झुलस जाएगी, यानी कि झुर्री आ जाएंगी आपकी स्किन पे। तो रिंकल वगैरह की प्रॉब्लम से अगर दूर रहना है तो इस तरह के स्टेप फॉलो करो, तो काफ़ी लंबे टाइम तक यानी कि अच्छे से आपकी स्किन रहेगी। तो इस तरीके से धीरे धीरे हाथों से मैंने इसको रिमूव किया और थोड़ा सा ना पेन हो रहा था इसे रिमूव करते हुए, यानी कि मुझे महसूस हो रहा था कि हाँ जो मेरे अनइवन हेयर्स हैं, यानी कि जो मैं नहीं चाहती मेरे फेस पे हूँ, छोटे छोटे जो हेयर है वो रिमूव हो रहे थे, थोड़ा पेन हो रहा था मुझे। तो काफ़ी अच्छा ये फेस जो पैक है काफ़ी अच्छा है। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि इसने क्या वर्क किया है क्या नहीं। तो आप देख सकते हो इसने जो मेरे नोज़ के ब्लैक हेड्स थे ना उसको रिमूव किया है बहुत ही अच्छे से। अगर आप देख पा रहे हो शायद, तो छोटे छोटे से ये काफ़ी यानी कि बहुत ही गंदे जो लगते हैं ना नोज़ पे, वो रिमूव हो चुके थे। तो मैं इस पील ऑफ मास्क से बहुत ही खुश हूँ, यानी कि इसके सारे स्टेप ना बहुत ही यूज़फुल है, बहुत ही उम्दा है, बहुत ही अच्छे है। इसकी स्मेल तो बहुत ही अच्छी है सच में। तो इसने फ़र्क भी बहुत ही अच्छा किया और आप देख सकते हो मेरी स्किन काफ़ी हद तक क्लीन हो गई है। मैंने नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश कर लिया है और मैंने इसको रात के टाइम किया है फेशियल को। फेशियल को करने के बाद मैं सो गई थी। तो प्लीज़ आप जब भी फेशियल या ब्लीच करो तो रात के टाइम ही करो सोते हुए, तो काफ़ी अच्छा लगेगा आपको। तो मैं इस प्रोडक्ट से बहुत ही खुश हूँ सच में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो या रिव्यू अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, कमेंट करके ज़रूर बताना आपको कैसा लगा। उससे जुड़ा आपका कोई भी सवाल आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आंसर जरूर दूंगी। और अगर इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर लीजिए, तो वहाँ पर मैं बहुत अच्छे अच्छे पोस्ट डालती रहती हूँ। तो चैनल पे पहली बार हो तो please subscribe my channel, subscribe करना करते, thank you so much. तो इस वीडियो के लिए thank you, next video देखते हैं, बाय बाय, thank you.